Android 10 plus MIUI का support हमारे Redmi के Note 5 Pro को देहने को मिल चुका है जिसे फिलाल में कुछ टाइम से यूज कर रहा हूँ तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको complete detail देने वाना इस MIUI Pro के बारे में जो के Android 10 के support के साथ आता है किसे install कैसे करना है और कितना आपको customization देहने को मिलता है और क्या चीजे features है जो कि proper तरकी से काम करता है तो अगर आप Redmi के Note 5 Pro देवाइस के users हो और आप MIUI के उपर Android 10 भी version यूज करना चाहते हो तो वीडियो का फुल एनटक watch करें क्योंकि आपको complete detail देहने को मिलने वाला है Hello everyone, I am MK and you are watching Tech Office और इस वीडियो में हम MIUI Pro Android 10 की Chrome के बारे में बात करने वाले है सबसे पहले आते हैं इसके about के page पे जहां पर आपको देहने को मिलता है device name जो कि Redmi का Note 5 है जो की code name वाइड है वहीं पर आपको इसका build नमबर देहने को मिलता है MIUI Pro का जो की 11 का है 20.4.9 जी हां अभी तक MIUI 12 के उपर Android 10 वी रोम नहीं आया है बर जैसे आता है तो सब्सक्राइब कर दूँगा बर सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यह है कि हमें जो फाइनली पोर्ट रोम के थ्रू देहने को मिल गया Android 10 का सपोर्ट जो की MIUI के उपर है जो कि काफी इंटरेस्टिंग चीज है वहीं पर आपको सेक्यूर्टी पैच 223 1 का रिखने को मिलता है जो कि तुछासा ओल्ड है क्योंकि यह जो बेड़ नमर ना यह भी काफी ज्यादा ओल्ड ही है जिसके बश्याद सेक्यूर्टी पैच भी ओल्ड है यहाँ पर आप देखते तो एस्टेंडर का करने लिए यूज किया गया जो कि 4.4218 है वह यह पर में जो वर्जन यूज करना हूँ वह 4GB वाला आपको देहने को यहाँ पर मिल जाता है यहाँ पर हम आते हैं तो कुछ इस तरह क्या प्रोडिशन पैनल देहने को मिलता है 1.9GB फ्री है जो कि 4GB में से और कुछ कई सारे टैब्स यहाँ पर ओपन है तो RAM मेलमेंट मुझे काफी अच्छा लगा कि कि कितने सारे टैब्स ओपन होने के बावजूद भी वन पॉइंट से लेके 2.1GB तका फ्री मेमरिया को यहाँ पर देहने को मिल जाता है जो कि काफी इंपोर्टेंट होता है किसी फोन के रोम को परफॉर्म करने के लिए हैं वह फिर लॉक स्कीन पर माते हैं टाप वोई कस्टमाज़ेशन जैसे कि राइट वेक डावल टैप और यहाँ पर स्कैनर एक्शन नहीं को मिलता है इसमें कोई चेंज नहीं है रेटिंग मूड तो परफेट काम करता है बट यहाँ पर प्लस पॉइंट मिलता है डार्क मूड के अंदर क्योंकि अभी तक जब रेडमी के फाइफ प्रो डिवाइस को अभी तक देहने को नहीं मिला था हमारा गलोबल डार्क मूड और इंडि वहीं पर मीवाई प्रो के आपको फीचर्स देहने को मिल जाते हैं अनिमेशन वगेरा इस्ट्रस वार में आपको स्पीड मीटर क्रेक्टिवीटी हाइड यहाँ पर जीरो होने पर वहीं पर आपको कितना रिफ्रेस्ट होगा और यहाँ पर लॉक के बाद सो करेगा या नह पर लॉल अला भी आपको देहने को मिल जाता है तब दूने से कोई एक लग सकते हो बाकि यहाँ कोल्यूम आपको मैंटिन करने का उप्सन मिल जाता है अपने इस्ट्रस बार का जो कि आप यहाँ से एजिस्ट कर सकते हो वह वेदर और प्लॉक के फॉर्मेट और फॉन्ट को मिलते हैं चेंज करने का उपे आपको मिल जाता है है Yeah आई करने निकालतों तो से हाइट कर सकते हो बाग या पे डूमुड रोठ कर जाती हो अगर अभी तक वीडियो वाच करो है को यहाँ कर बाएप तो इसे तरगे इंट्रेस्टिंग रोम की रिवीव को वाच करने के लिए चैनल को सस्क्राइब और नोटिफिशन को इनेवल ज़ारूर करें ताकि आपको इसी तरगे इंट्रेस्टिंग और काफी पावर्फुल रोम का रिवीव मिल सके आप रेड्मी 4 डिवाईस और बाकी आप जो वीडियो का एक छोटा सा clip अपने incoming profile के लिए set कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर प्रोफर तरहीं से काम करता है तो यहाँ पर आपको कोई भी issues नहीं आएगा वहें पर additional के option में आपको मिल जाते हैं कई सारे sound के support जैसे के charging पे full पे, lock पे, disconnecting पे, delete पे और touch वगेरा पे वहें पर आपको जो volume panel की side expand होगा यह भी आप control कर सकते हो, right होना चाहिए, left होना चाहिए तो यह भी आप जो यहाँ पर manually जो control कर सकते हो option आपको मिल जाता है वहें पर जो यहाँ पर कितने second के लिए expand होगा वो भी आपको timing set कर सकते हो यहाँ पर sound का effect है, proper तरीके से काम करता है तो इनमें कोई भी issue देहनी को नहीं मिलता है notification panel के अंदर आपको देहनी को मिल जाते है notification, view, reply, unread और सास्याद आपको जो इतने सारे option यानि आप इन तीनों option को जो enable लगते हो ता आपको lock screen पर जब भी message appear होगा आप उसे full read कर सकते हो, reply दे सकते हो और उहाँ पर tap करके open भी कर सकते हो तो यह सारे option काफी जड़ा important है अगर आपको लगता है कि आपको प्राइवी सूट नहीं matter करती है तो आप इनका use कर सकते हो लेकिन आपको लगता है कि नहीं भाई मेरा कोई भी message कोई रिट करके reply कर सकता है तो यहने आप off ही कर सकते हो और face unlock आपने देखा भी proper तरीके से काम करता है तो काफी के लिए आपको face unlock का response देखने को मिलता है वह इपर home skin में icon को hide करने का option मिलता है यहाँ पर refill को और यहाँ पर छोटे जो animation होते है जब आप को open करते हैं तब आपको हलका सा animation देखने को मिलता है पहले वह अंदर को deep जाता है फिर उपर के रोबर के आता है उस चोटे से animation को भी आप चाहो तो disable यहाँ पर कर सकते हो इस setting का use करते है तो हम इसे on करके फिर से यहाँ पर टाइप करूँगा आप नोटिस करोए कि यहाँ पर जो animation था deep होने का अंदर की और वह है जो आप यहाँ पर काम नहीं कर रहा है तो इस तरी के आपको जो छोटा सा animation disable करने का भी feature यहाँ पर मिल जाता है वहाँ पर जो line किस तरी के show होगा apps का वह आपको देहने को मिल जाता है running या फिर डो रो में या सिंगल रो में search bar आप लगा सकते हो अपने icon वगरे को hide कर सकते हो applications को जो की home screen पर है वहाँ पर यहाँ पर आपको fingerprint का भी response काफी better मिल जाता है और unlocking के time में vibrate भी आप set कर सकते हो ताकि आप जब भी unlock करो finger का यूज करते हो ताक को हलका सा vibrate feel हो वहाँ पर face unlock के अंदर android 10 के वज़े से आपको dual face unlock का feature मिल जाता है याने आप two face unlock के जब सेट कर सकते हो एक अपने best friend का या family member का और एक आप अपने खुद का यह फीचर से आपको यहाँ पर provide किया गया है जो कि कुछ इस तरीके से काम करता है तो आप देख सकते हो यहाँ पर two face data में ने add कर दिया है बाकि जो extra option है वह भी आपको मिलते हैं बट मैं उने off ही रखता हूं यहाँ आपको ultra battery saving वगरा मिल जाता है और बाकि other option भी मिलते हैं जैसे कि आप performance वगरा करना चाहते हो या भी balance सकना चाहते हो यहाँ पर adaptive का भी option मिलता है और optimize करने का भी option मिलता है यहाँ पर ultra battery saving और battery saver और साथ से automatic task manager भी देखनी को मिलता है जिसका full benefit ले सकते हो इस Android 10 के वजह से वह पर apps के अंदर वही सारे आपको common option देखनी को मिल जाता है और यहाँ पर manage app पे आते हैं आपको app behavior भी वाला security वाला feature से आपको मिल जाता है जो कि app behavior के नाम से आता है वहीं पर as lock भी आपको पहले वाले ही देखनी को मिल जाता है इस screen on time यान वाला focus mode है यह आपको जो पहले ही देखनी को मिलता है क्योंकि MIY 12 पे चेंज हुआ है MIY 11 पे नहीं तो MIY 11 के बाद 12 आएगा तो उसमे आपको चीन देखनी को मिल दाएगा यहां पर आपको जो light mode टेहनी को मिलता है second space मिल जाता है kick reply मिल जाता है और यहां पर वीडियो टूल बॉक्स होगरा भी जो कि पहले वाला ही है तो अच्छे चरगी से आप यूज कर सकते हो यहां पर हम आते हैं अपने gallery की और तो gallery बिल मिलता है theme manager के अंदर आपको देहनी को मिल जाता है theme lab जहाप आप wallpaper और transparent wallpaper सेट कर सकते हो slide के लिए यहां पर आप जियो से call कर सकते हो कोई भी इस दूज नहीं आने वला है no problem सब्सक्राइब करना चाहते हो तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगा परफेक्टली काम करता है और यह पहले साफो प्री रूटेड मिलेगा तो आप यहां पर banking का भी यूज कर पागए कि हमारा जो नेट सेप्टी यह बिल्कुल यह जो पास देशनी को मिलता है याने रूट होने के बाज़ोद भी आप जो नेट सेप्टी पास रहता है अगर आप जीव यह सोथ आप यह आप यह वीडियो को भी कर सकते हो इस पोट रोम के अंदर आपको वीडियो कोल का भी जो चेंज कर सकते हो अपने स्क्रीन के लिए फोटोज लगा सकते हो बैगरांड में वाल पर सेट कर सकते हो और बहुत सारे एक्शन भी आप यहां पर सेट कर सकते हो और कई सारे चीज़ों का आप हाइड भी कर सकते हो ठगर आप को बहुत सारे कुस्टमाजिशन भी देखनी क को यहां पर मिल जाता है अब बारी हाते कि इसे फ्लैस कैसे करना है हमारे डिवाइस का अंदर दोसके लिए आपको स्यूज करके जाना होगा टीटर आपको वाइप पर जाना है यहां पर जीतने भी ऑप्सों इस सभी को आपको स्लेक्ट कर लेना है अब फिलाल में पिछ ब्ल फाइल को डाउलोड करके रखाया है तो यहां पर आपको ब्राउज करके स्लेक्ट कर लेना है फाइल को तो मैं आज तो अपने फाइल के उपर तो हमारा फाइल है एमाई वाई प्रू आप देख सकते हो एमाई प्रू वीडिन वाइडेट 20.4.9 पॉर्टेट ठीक है इसे स अगर आप अपर आपको यह वाइड करना है और रिबूट पर टैस करके आपको यह पर टेंगेट का वेट करना होगा क्योंकि थोगा थाइम लगने वाला है इसे बूट होने के लिए तो यहां पर आप देख सकते हैं अगर आप टेंशन ले रहे हो एंटी रोल बैक का तो टेंशन लाइन की जुरत नहीं है अगर आप सेम एस्टेट फॉलो करते हो और हमेशा है जो राइट फाइल यूज करोगे ता आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला है और कोई भी वीडियो को लाइक और दोस्तों का सेर्ट जरूर करें आप लोग है जो इतना प्यार दिखा होगे उससे कहीं जाता है जो हम लोग सपोर्ट प्राइट करेंगे तो बस आपको लाइक सब्सक्राइब और सेर करना है तो मिलते निए निए वीडियो में निए टॉपिक के